हेलो फेंट्स, वेलकॉम बेक टू माई चनल, फेंट्स हर कोई अपने दुबले पतले सरीर से प्रिजान है, हर वेक्ति चाहता है कि उसके सरीर का वजन ज्यादा हो, यानि कि वो कुछ ऐसा करें जिससे कि उसके दुबले पतले सरीर का वजन बढ़ता चला जाए, यहीं दूस अगर लड़कों का वजन कम है, तो वो देखने में दुबले और ऐसे लगते मानवो बिमार हो, फेंट्स, दुबले पतले सरीर को अगर आप बढ़ाना चाहते हैं, आज मैं आपको जो नुस्खा बताऊंगी, इस नुस्खे से आप एक ही महीने में अपने सरीर के वजन को तेजी से बढ़ा सकते हैं, आपको इसका रोजाना यूज करना है और अपने दुबले पतले सरीर से आप हमेशा के लिए चुटकारा पा सकते हैं, शरीर को मोटा बनाने के लिए आपको ज़्यादा महेंगे प्रोडक्ट की जूर्ट नहीं पड़ेगी, ज़्यादा बाएगा ही नहीं, बलकि आपके सरीर के अंदर मुती भी मुझूद होगी, तो आपको ज़्यादा टाइम ना लेती, चले शुरू करते हैं इस नुस्खे को, इसे बनाने के लिए आपको यहाँ पे लेनी होगी कर्ड यानि की तहीं, दहीं फेंट्स हमारी बोड़ी के आपको इसमें सूखा नारियल लेना है, और इसका कद्दू कज करके इसका पावडर तयार कर लेना होगा, आपको इसमें एक चमच नारियल के बारूदे को एड कर लेना होगा, इस तरह से आपको सिर्फ एक ही चमच नारियल का बारूदा इसमें एड करना है, आपको इसमे हनी यानिकी शहद को एड़ करना होगा शहद भी फिंट हमारे बोड़ी के वजन को तेजी से बढ़ाने का कार्या करता है इस तरह से आप इसमें एक चमज हनी एड़ कर लीजेगा फिंट हमने जो इसमें दही यानिकी कड लिया है कड के अंदर मोजुद विटामिन सी, आयरन, पोटैसियम हमारे सरीर के वजन को बढ़ाने का कार्या करता है और ये हमारे सरीर को चूस्त, तंद्रोस्त बनाए रखता है और हमारे सरीर को अन्नेक बिमार्यों से बचाने का भी कार्या करता है दही हमारे स्रीर को अंदर से मजबूती देती है और हमारे दिमाग को ठंडा लगती है और दूसरी और जो हमने इसमें नारिल का पाउडर लिया है उसके अंदर आइरन, पोटेसियम, सल्फर, फाइबर और वजन को तेजी से बढ़ाने के तत्व पाय जाते हैं जिससे की फें ये हमारे चेहरे पर चमक लाने का कार्य करता है आपको इन तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स करना है और अफॵेंड जब सुभे उठेंगे तो आपको खाली पेट इसका बजाना सेवन करना होगा और लगता एक मन्थ तक आप इसका सेवन कीजेगा एक ही मन्थ में आप देखेंगे कि आपके स्रीर पर कैसे मास आ गया है आपका दुबला पतले स्रीर कैसे मोठा होने लग गया है और 37ड़ सिट यह आपके श्रीर के अंदर सुस्ती को भी आने नहीं देगा तो आप लगतार एक मैंद तक इसका यूस कीजिए और अपने बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले धन्यवाद प्रेस करना भूले धन्यवाद प्रेस करना भूले धन्यवाद झाले धन्यवाद प्रोटीन वितामिन